विगत साढ़े चार वर्षों में आमूलचूल परिवर्तन हुआ है डेवलपमेंट के कार्यों में। इसके साथ ही साथ Lucknow मध्य विधानसभा क्षेत्र में जो थाने आते हैं उनमें कानून व्यवस्था भी गुणात्मक ढंग से चेंज हुई है। पहले जहां अपराधों का ग्राफ सर्वाधिक Lucknow मध्य विधानसभा क्षेत्र में होता था, क्योंकि सर्वाधिक महत्वपूर्ण इलाका मध्य विधानसभा क्षेत्र में ही आता, जैसे हजरतगंज है, नाका है, हुसैनगंज है, शहादतगंज है, जो महत्वपूर्ण अमीनाबाद है, जो महत्वपूर्ण थाने हैं वो इसी थाना क्षेत्र में आते हैं, वजीरगंज भी इसी में है। इन थानों में जो पंजीकृत अपराध होते हैं उनकी संख्या में भारी कमी आई है और इसके साथ ही साथ अपराधों का शत प्रतिशत पंजीकरण भी हमने सुनिश्चित कराया है। इसके अलावा अपराधों का पंजीकरण हो, दोषी बचने न पाए, निर्दोष को कोई दिक्कत न हो, ये भी हमने प्राथमिकता पर ध्यान देने का काम किया है। डेवलपमेंट के मामले में चूंकि सर्वाधिक महत्वपूर्ण इलाका Lucknow का Lucknow मध्य विधानसभा क्षेत्र में ही है, हजरतगंज और विधान भवन से लेकर मुख्यमंत्री आवास, राजभवन सभी इसी इलाके में पड़ते हैं। तो इस दृष्टि से Lucknow मध्य विधानसभा क्षेत्र में इसको स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत लिया गया। स्मार्ट सिटी होने के कारण सबसे बड़ी चुनौती हमारे सामने थी कि विगत 40-50 साल से आज़ादी के बाद कई हिस्से ऐसे थे जहां पर अभी भी ड्रेनेज सिस्टम और सीवर लाइन नहीं पड़ पाई थी, या सीवर लाइन पड़ी थी वो पर्याप्त नहीं थी। तो सीवर लाइन अमृत योजना के तहत हमने प्रोजेक्ट बनवा करके उसको नए सिरे से डलवाने का काम किया है। आप सब जानते हैं कि सीवर लाइन के लिए काफ़ी गहरी खुदाई करनी पड़ती है, कई कई जगह पर तीन मीटर, चार मीटर, पाँच मीटर नीचे भी हमें जाना पड़ा है और चौड़ी जितना मैक्सिमम डाई के पाइप पड़ सकते थे, मतलब आने वाले पचास साल तक के लिए सुव्यवस्थित ढंग से सीवर लाइन पड़े, इस ढंग से योजना कार्यान्वित कराने का काम मध्य विधानसभा क्षेत्र में किया गया है। इसके अलावा जो हमारी सड़कें थीं उनको भी नए सिरे से बनाया गया, लेकिन अमृत योजना के सीवर लाइन के कार्य के कारण सड़कें डैमेज हुई हैं। अब शीघ्र ही उनका निर्माण कार्य आपको मिलेगा। इसके अलावा जो पब्लिक यूटिलिटी के वायर्स थे, जैसे बिजली के तार, टेलीफोन के तार, इसके अलावा अन्य छोटी-छोटी जो मध्य विधानसभा क्षेत्र में किया गया है। इसके अलावा जो हमारी सड़कें थीं उनको भी नए सिरे से बनाया गया, लेकिन अमृत योजना के सीवर लाइन के कार्य के कारण सड़कें डैमेज हुई हैं। अब शीघ्र ही उनका निर्माण कार्य आपको मिलेगा। इसके अलावा जो पब्लिक यूटिलिटी के वायर्स थे, जैसे बिजली के तार, टेलीफोन के तार, इसके अलावा अन्य छोटी छोटी जो इसके केबल्स थे, चाहे इंटरनेट के हों, हमने उनको सड़क के किनारे ट्रेंच बना करके डलवाने का काम प्रारंभ किया है। वो Lucknow मध्य विधानसभा क्षेत्र में जो जो जितनी भी हमारी स्मार्ट सिटी योजना है, सभी सड़कों के किनारे ट्रेंच बना करके उसमें पब्लिक यूटिलिटी के सारे वायर्स और छोटे पाइप्स डाले जाएंगे, उनको ओपन खुले में नहीं रखा जाएगा। और बिजली के जितने भी खंभे और तार हैं उनको भी हटाया जाएगा स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत। इसके अलावा विशेष रूप से जो हमने कार्य किए हैं उनको आपके समक्ष मैं रखना चाहता हूं। आप सब जानते हैं कि कोरोना महामारी काल में भी मध्य विधानसभा क्षेत्र ने, मध्य विधानसभा क्षेत्र के Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ताओं ने, सभी लोगों ने पूरे Lucknow में मिलजुल करके बेहतर से बेहतर ढंग से कार्य किया है। चाहे उनको भोजन उपलब्ध कराना हो, चाहे उनको कच्चा राशन उपलब्ध कराना हो, दवाइयाँ घर घर पहुँचानी हो, उनको भाप की मशीन देना हो, इसके अलावा बच्चों को दूध देना हो, बुजुर्गों को दवाई पहुंचाना हो, अस्पताल पहुंचाना हो, बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं के वजह से ऐसा कार्य मध्य विधानसभा क्षेत्र में संभव हो पाया है। इसके अलावा इसके अलावा सबसे बड़ी बात थी कि हमारी मध्य विधानसभा क्षेत्र में जाम अक्सर बना रहता था। इसके लिए सरकार ने फ्लाईओवर बनाने का काम किया है। आदरणीय सांसद माननीय रक्षा मंत्री जी राजनाथ सिंह जी की कृपा से हमारी विधानसभा क्षेत्र में दो दो नए फ्लाईओवर बने हैं। एक लाल कुआं से होकर के डीएवी कॉलेज के आके जाकर के गिरता है और दूसरा फ्लाईओवर जो मेडिकल कॉलेज वाला तिराहा है, उस चौराहे पर अक्सर जाम रहता था, वहां पर भी फ्लाईओवर बनाने का कार्य हुआ है। अभी हमारी विधानसभा क्षेत्र में दस सौ नब्बे चौराहा जो अब सर्वाधिक व्यस्ततम चौराहा माना जाता है, उस पर भी हमने फ्लाईओवर बनाने का प्रस्ताव दिया है। शीघ्र ही वो भी निर्मित होना प्रारंभ हो जाएगा। इसके अलावा आप देखते होंगे कि जो कुकरेल नाला है, उसमें शहर भर के गंदे पानी की व्यवस्था आने की रहती थी। शुद्ध पानी कुकरेल नाले के माध्यम से गोमती में जाए, उसके लिए एसटीपी प्लांट ये दस सौ नब्बे चौराहे के किनारे लगाया जा रहा है, आप सब जानते हैं। हाँ, हैदर कैनाल पर भी एसटीपी प्लांट के साथ साथ एक समानांतर सड़क बनाए जाने का भी कार्य शीघ्र प्रारंभ होने वाला है। इसके पूरे पाँच वर्ष काम करती है। बूथ स्तर के कार्यकर्ता से लेकर प्रदेश स्तर तक के कार्यकर्ता सब लोग जुट करके काम करते हैं। विपक्षी दल वहीं मात्र चुनाव के समय अपने घरों से, अपने ऑफिस से निकल करके जनता के बीच में जाते हैं। उत्तर प्रदेश की जनता Bharatiya Janata Party के साथ है। आप देखेंगे जब परिणाम आएगा, Bharatiya Janata Party पिछली बार से अधिक सीटें जीत करके दोबारा सरकार बनाएगी और विपक्षी दल अपने आप खुद हिट विकेट हुए हैं। कोरोना महामारी का काल ऐसा था जिसमें पीड़ित जनता के साथ खड़ा हुआ जा सकता था। कोरोना महामारी के दौरान चाहे समाजवादी पार्टी हो या दीगर दूसरे दल हो, चाहे बहुजन समाज पार्टी हो, चाहे कांग्रेस पार्टी हो या दूसरे दल जो इनकी चर्चा आप कर रहे हो, कोई भी दल सड़क पर निकल करके वंचित पीड़ित लोगों की सेवा करने के लिए नहीं आया था। आप जानते हैं कि सर्वाधिक Bharatiya Janata Party के कार्यकर्ता ही, विधायक, सांसद ही कोरोना से ग्रसित हुए, उन लोगों ने पीड़ित वंचितों की सेवा की है। आप देखेंगे जब परिणाम आएगा तो Bharatiya Janata Party के पक्ष में ही आएगा,
सर आज ईडी जो है उनको
जिसमें न्यायपालिका बहुत ही महत्वपूर्ण है और कानून के तहत हम आईपीसी, सीआरपीसी से ही काम करते हैं। यदि कहीं किसी मामले में कानून का उल्लंघन हुआ है तो कानून अपना काम कर रहा है। Bharatiya Janata Party सरकार किसी के भी प्रति द्वेष भावना से काम नहीं करती है। हाँ, यदि कोई भी कानून हाथ में लेगा उसके खिलाफ हम कड़ी कार्रवाई करेंगे। स्पेसिफिक रूप से किसी को भी हम चिन्हित करके कार्रवाई नहीं करते हैं। जो भी कानून तोड़ेगा उसके खिलाफ हम कड़ी कार्रवाई करेंगे।
तो महान नहीं बन सकते।
जी,
तो सर क्या कहेंगे इस पे?
दरअसल ये उन्होंने किस परिप्रेक्ष्य में कहा है अभी हमने पूरा बयान देखा नहीं है, लेकिन महात्मा गांधी जी देश और दुनिया के सर्वोच्च ऐसे नायक हैं जिनको सभी लोग प्रणाम करते हैं, वंदन करते हैं और मैं भी प्रणाम करता हूं। और महात्मा गांधी जी के जीवन चरित्र पर किसी प्रकार का कुछ कहना मुझे लगता है कि हमारे मुंह से उचित नहीं होगा और मैं वंदन करता हूं। और महात्मा गांधी जी ने जिस ढंग से स्वच्छता अभियान अपने जीवन में लिया था, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उनके चश्मे को स्वच्छता से जोड़ करके पूरे देश दुनिया को एक ऐसा संदेश दिया कि आज आप देख रहे हैं कि भारत में कहीं भी स्वच्छता अभियान चलाया जाता है तो सरकारी होर्डिंग्स हो या Bharatiya Janata Party के कार्यक्रम हो तो महात्मा गांधी का चश्मा वहाँ रहता है। और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने स्वयं झाड़ू लगाकर ये तय कर दिया कि आदरणीय हमारे श्रद्धेय महात्मा गांधी जी ने जो कार्य प्रारंभ किया था उसको हम वास्तव में अपने जीवन में लागू करके रहेंगे। इसके लिए उन्हें स्वच्छता अपनाने के लिए ही सबको निःशुल्क शौचालय उपलब्ध कराने का काम किया है।
एक सर सियासत हो पार्टी लगा रही है।
इसकी कह दो दस बारह पंद्रह कापी दे दें, बीस कापी ऐसे कैसे काम चलेगा? ये सारी दे दो, ये ये भी ले इसकी सबकी।
रायबरेली में फूलन देवी की मूर्ति लगा रही है समाजवादी पार्टी।
हाँ जी।
एक सर मूर्तियों को लेकर सियासत हो रही है।
हम्म हम्म।
रायबरेली में आज समाजवादी पार्टी फूलन देवी की मूर्ति लगा रही है।
दरअसल ये लोकतंत्र में सभी को अपने क्रियाकलाप करने की छूट है, लेकिन जो भी इस प्रकार के स्टैचू लगाए जाते हैं उनको शासन से उसकी अनुमति लेनी होती है और यदि कोई व्यक्ति मंदिर या धार्मिक स्थल बनाना चाहता है उसकी भी अनुमति लेने की पूरी प्रक्रिया है।